गुण मूरिंग स्टूडियम वापिस से आपके लेक लेके आया हूँ पोयम नुमर 18 दिक्रीनी विदाई सब्जेक्ट है गुजराती और कवी का नाम है अनिल चावडा उपनाम उसका बेदिल के नाम से भी काफी प्रसिद्ध हुए गुजराती लिट्रेचर के अंदर उसने काफी सार अपना योगदान दिया और आज का जो उसका योगदान है वो है साइतिप्रकार गीत दिक्रीनी विदाई वो है नुमर 18 स्टांडर 9 क्या बताना चाहते हैं दिक्रीनी विदाई के अंदर सेखते हैं समझते हैं यहां पर दिखरीनी विदाए अनिल चावडा अनिल प्रेम जीबाए चावडा जन्म सुरिंद्र नगजिला का लगतर तालोगा के अंदर आयरा कारे लागाओं के अंदर उसका जन्मा हुआ है निबंध संग्रा के अंदर सुख दुख मारिय द्रस्टी है शब्द साथ है मारो सबन और प्रेम विशे उसकी बहुत ही पहतरीन भूप में से एक है इसके इलावा उसने आचरे ते आचारिय इसके पर उसने चिंतनात्मक निबंध भी लिखे हुए है साहित्य अकाद्मी के इसाब से उसको नवाजा गया है और दिल्ली युवा पुरुस्कार के इसाब से बियेज को सम्मानित किया गया है तो देखते हैं यहाँ पर क्या बताना चाहते हैं महंदी मूकी चाल्यं आजे घरनू ये अजवालू अवे चाली रही छे, हवे एक दीजा घर मा जई रही छे, तेनी विशे एक पिता जे छे यह नो मरम स्पर्शी अहीं वाद रजू करी छे आ कावियनी अंदर के दिक्री जाता एम लागतु गयो गोखनो दीवो अने संधाय हवे आ फड़ियू गम्मे तेटलू सीवो जेनी पगली पड़ता सगरे थै जतु हतु आ घर मारू रजवाडू जेनी पगली पड़ता सगरे थै जतु हतु आ मारू नानक डिवो घर पन थै जतु रजवाडू मेहंदी मुके चाल्यू आजे आ मारा घर नू आ प्यारू आ अंजवाडू आम पिता पोदा मननी व्यथा रजू करे चे अने त्यारे मननी व्यथा रजू करे चे जाने दिक्र इमा नहीं पड़ शे ए भाद पहला जेवी दूर दूरे चाली जशे आ घर नी आ मिराद आसू थी बिंजा शे सव नी आखनु आ परवाडू मेंदी मुकी चाल्यू आजे आमारा घर नू पंजवाडू इस तरह से यहां पर जो अमारे कवीवर है अनील चावडा जी बहुती सही एक मरमसपरशी बात यहां पर बताए गई है कि जो बेटी को प्राप्त करके पिता जो अपने आपको एक किंग समझता है राजा समझता है उसके द्वारे यहां पर बताया गया है कि जो बेटी अब शादी के लायक हो गई है शादी के लिए उसके हाथों में मेंधी पर आज वो दिक्री जा रही है एक दूसरे घर के अंदर अपने हाथों में लगए उसने मेंदी के आठ आटला वर्षों इतने सारे बरस तक जो मेरे घर को हुफाडू प्यारा सा खुशनुमा सा रखा था सब को जोड़ के रखा था मा तको पिता से पिता से भाई से और अधि मुकी छे और आजे जिसने मेरे घर में आकर जिसने मेरे घर को रौशन किया था जिसके गारस मेरा घर के अंदर अंजवाडू प्रकाशित वा था अब वो हाथ वो दिक्री आपको दूसरे घर में जाने के लिए तयार हुई छे दिक्री जहता एम लागतू के गयो जो खटा करके रखा जाता है एक दिया उसको गोखला कहता है मेरे घर का ये उजाला था लाइक को एक पीता अपने आपको एक किंग समझता है उसकी बेटी के सामने और बेटी के लिए उसका पीता सर्वशेष्ट इस दुनिया का इंसान होता है पुरुश होता है पन्तू ह अवे आ फळियानी अंदर ने दिवू, जेने आ फळियाने सिवेलू उतो पोताना प्रेम थी, एनी नानी नानी पगली थी, आ घरने घरनी पन्तु रजवाडू बनावियोतु, ए पोताना हाथ मां मेहधी मुकी अने अवे जय रही छे, बिजागर नू अंजवाडू बनाव माटे, रंगोडी पडशे नहीं, जे पितानी साथ्य बैसी अने जे घरनी अंदसरा स्मजानी रंगोडी बनावती आती, ए रंगोडी नी अंदर अवे पहला जिवे बात, पहला जिवे डिजाइन नहीं पड़े, अवे दूर दूर चाली जशे, आ घरनी निरात, जो मनकी जो इच्छाय है, हो लेके दूर चली जाएगी, आसूती बिंजाशे, सवनी आखनू, आ परवाडू, मेंदी मुकी चालीू, आ जया घरनू, पंजवाडू। इस तरह से यहाँ पर कभी अनिर चावडाजी, दिक्री के विदाय के समय की, पिता की व्यथा रजू की गई है इस गीद के अंदर, देखते हैं शब्द समझू थी, सामानारती शब्द है, हुफाडू, मलब स्ने बरा हुआ, गोंख मलब गोंखला, जो दिवार के अंदर खड़ा करके जहां पर हम दिया जलाते हैं, उसको गोंखलो कहते हैं, मिरात मलब वार्सो, दौलत या पूंजी, जो प्यार की दौलत हैं, उसके साथ यहां पर कंपरिजम किया गया है, उपोजिट वर्ड है, अंजवारू, अंधारू, अंधारू, अंजवारू, अंजवारू, एमसी क्यों आपके सामने, मेंदी मुकी चाल्यू, आज ए घर्नू, ए अंजवारू, एकले कौन, तो मेंद लाका दिया भी यह, फानस के साथ कंपरिजम नहीं गिया है, फानस मतलब लाल टेन को कहते हैं, इसमें कम उजाला होता है, इसके कांसर फानस, इसका राइट अंसर बनेगा, दिक्री जता सवनी आख केवी थेगे छे, तो भिना शावेगे छे, सब रूने लगे है, दिक्री क्या जती रहे शे, दिक्री ये पोता ना सासरे जती रहे शे, शोट अंसर जें आपर, मेंदी मुकी चाल लिओ, आज ये घरनू एंजवालू, यानी कौन, तो कहे दिक्री, रूपक दिक्री ने लागू पण तुन थी कौन सा रूपक, तो कहे फानस नाम का रूपक सेट न के दिक्री ये, मेंदी मुकी ने सासरे जती दिक्री साथे शूँ लेज़े शे, वा घरनू अंजवालू, इज़त, यानी कि ये संपती लेके जाएगी, दिक्री सासरे गई, तेथी शूँ जतू रहे शे, तो कह गोंखनो दिवो, इस गर की जो इज़त आबू है, शानों पिता को एक राजा होने का एसास है, वो सब चला जाएगा, ने संधाय हवे आफड़ियू, गम्मे, तेटलू, सीवो, आने, उने अनुलुक्षिने कहिऊ छे, तो कह सासरे जती दिक्री को ध्यान में रखके बताये गया, कि कि वो ससुराल चली जाएगी, तो कितनी भी अनक में बन जाता था, जब बेटी आते थी घर के अंदर, रंगोडी मां हवे पहला जेवी भात केम नहीं रहे, कांके रंगोडी पुर्णार दिक्रीय वे सासरे जती रहे शे इतला माटे, काविय मां दीवो, सीवो, आज शब्दने प्रास, जें वप्रात, अबिजा शब आमेटिक वड़ बनता है, ओके, यहां पर दिया है लॉंग आंसर, दिक्री विदायनी वेदना काविय ने आधारे बताओ, दरेक घर मां दिक्री ने लक्ष्मी ना रूपनी जम गणत्री करवा मावे चे, दिक्री याने लक्ष्मी, ऐसा माना जाता, माबाब दिक्री ने एक वात नों डर रहलो होई चे, के लगन पच्छी दिक्री ने सास्रामा सारे ते रहवानू मल छे के नहीं? आ विचार आवता, माता पिता, ओताने ते जिप्लू पन सुख अने सुवीधा अने सगवण होई, ते दिक्री ने आपवानी कोशिश करे चे, लाड कोड मा उच दिक्री चारे सासरे जाये चे, केरे जाने घर नू अजवालू तेनी साथे जत्तू रही होई, ते वो पितानों एहसास है या रजू करियो चे, घर नी रोनक तेनी साथे जती रही होई, ते वी लागनी सवनाईया लागे चे, आम लांबा समय सोदी दिक्री नी गेर हाजर या दू तीन वाक्य में आंसर अगर लिखना हो तो क्या लिखेंगे कि रंगुड विमा पड़ेली पहला जिवी भात केम नहीं पड़े तो उसका आंसर यहां पर है दिक्रीने घरनों अंजवालू केम केवा मावे छे वो भी यहां पर है दिक्रीने लगना पच्छे सासरे जटा तेना घरमा दिक्रीनी खोट क्या क्या अनुगवा शे वो भी यहां पर आंसर लिखा है और सवनी आखोनी पापन आसुती शामाटे भीजा शे तो यह जो चारों आंसर है उसके सामने आप एक के लगन कर लोगे तो भी चलेगा या option यह है कि आप यह चारों के चारों करो as wish अगर आपको छोटे-छोटे आंसर लर्न करने में ज़्यादा मज़ा आता है तो आप यह चार लर्न कर सकते हों अगर आपको ऐसा लगता है कि बड़ा एक ही करने से भी आ जायेगा तो कोई दिक्कत नहीं है वो सकता है पर हमेशा जब भी question answer learning का अगर आता है तो उसके दर जहाद ध्यान रखेगा कि short answer से learn करो तो भी short answer में क्या होता है कि हर एक word और उसका spelling आपके दिमाग में उतर जाता है और आपके पास उसका पूरा conclusion है आपके पास moral है कि इसमें क्या बताया है तो उसके आधार पे आप long answer बहुत easily अपने on word में लिख सकते हो तो हमेशा short answer learn करने में भी easy होते है लिखने में भी easy होत इसके द्वारा आप long answer भी बहुत easily बना सकते हो ठीक है तनिवाद thank you very much यह जो poem है मैंने एक बहुत ही serious तरहे के से आपको समझाने की कुशिश की त्योंकि दिकरी जो होती है और घर के अंदर हमेशा रोशनी लेके आती है जब जाती है तो कहीं ना कहीं एक पिता के रदे की की व्यथा हमें यहाँ पर अनुल चावडा जिने व्यथत की है आशा करता हूं कि यह बहुत ही emotional जो poem है तो हर एक पिता को और हर एक भाई को समझ में आई होगी आप भी अपने बहन के साथ यह पोले ज़रूर discussion करेगा आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ सकती है thank you very बहुत है